आज मैं आप लोगों के मध्य उपस्थित हूँ एक बहुत ही बड़े मुद्दे को लेकर, और ये मुद्दा कोई छोटा मोटा मुद्दा नहीं है, ये बहुत ही बड़े स्तर का मुद्दा है। और इस मुद्दे को लेकर कोई भी सरकार और कोई भी मीडिया चर्चा नहीं करती है और खुल के सामने नहीं आती है कि आखिर ये मुद्दा क्या है, आखिर युवाओं का प्रॉब्लम क्या है, इसको हम लोग सुने और इसका एक सॉल्यूशन निकालें। मुद्दा हमारा सिर्फ और सिर्फ इतना ही है, रोजगार का। हम लोगों को कुछ नहीं चाहिए, ना ही हम लोगों को पॉलिटिक्स करना है, ना ही हम लोगों को कोई नेता बनना है। हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ क्या चाहिए, रोजगार चाहिए। मैं आप लोगों को एक उदाहरण देता हूं। अभी जस्ट हाल ही में हमारे सामने परसों की घटना है और इस घटना से आप लोगों को रूबरू कराना चाहता हूं। तो देखिए, जैसे ही मैं पढ़ा के निकला अपने कोचिंग से, वैसे ही हमारे पास एक स्टूडेंट आया और बोला कि सर ये बताइए कि क्या अब हम लोगों को तैयारी करना चाहिए। हमने कहा भाई ऐसे तुम क्यों बोल रहे हो, क्या हो गया? तो स्टूडेंट बोलता है कि सर हम लोग परेशान हो गए हैं इस सिस्टम के खिलाफ। हमने कहा कौन सा सिस्टम भाई, ये तो बताओ। तो छात्र बोलता है कि सर हम लोग अभी 2019 एसएससी सीजीएल का पेपर दिए और एसएससी सीजीएल का पेपर देने के बाद से हमने आ मार्क्स भी अच्छा आया और मार्क्स आने के बाद भी लास्ट में हमने देखा कि हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ है ड्यू टू नॉर्मलाइजेशन। यानी मैं बता दूं आप आपसे कि नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस ऐसा है जैसे कि मैच में डकवर्थ लुईस नियम लगता है, और डकवर्थ लुईस नियम समझिए कि जीतते हुए को हरा देगा और हारते हुए को जिता देता है। तो कुछ इसी तरीके का ये नॉर्मलाइजेशन है। चूंकि इसका अभी तक रूल रेगुलेशन किसी को पता नहीं है, तो इस हिसाब से कि कैसे लगता है ये और कब लगता है, मैं मानता हूं कि किसी दिन का पेपर हार्ड है और किसी दिन का आपका पेपर बिल्कुल लो है, सरल पेपर है, तो इनको इक्वलाइजेशन यानी कि इक्वल करने के लिए नॉर्मलाइजेशन लगाई जाती है। लेकिन क्या जो स्टूडेंट दो समय से 180 मार्क्स लाया है, क्या वो उस पेपर के लिए एलिजिबल नहीं है? क्या वो रिजल्ट के लिए एलिजिबल नहीं है? इसको आप कैसे जस्टिफाई करेंगे? तो उस बच्चे को मैंने समझाया कि देखो भाई, मानता हूं कि आ, आपका आपका रिजल्ट नहीं हुआ है, लेकिन इससे हताश नहीं होना है, आने वाले और भी पेपर हैं उसमें भी आप ट्राई कर सकते हैं। तो बोला कि सर बताइए कि जब ऐसे ही सब जगह सिस्टम है, एक ही सिस्टम के सब, एक ही थाली के सब चमचे बच्चे हैं, तो कैसे कह सकते हैं कि हमारा कल को सिलेक्शन होगा? ये भी बात उस बच्चे का सही था। तो मैंने कहा कि मैं मानता हूं कि नहीं होगा, लेकिन आपको पढ़ाई नहीं छोड़नी चाहिए और सिस्टम के खिलाफ हम टीचरों का भी दायित्व बनता है कि इस सिस्टम के खिलाफ लड़ें। तो आज मैं वीडियो बनाने का मेरा मेन मुद्दा यही था। उस बच्चे की बात सुनकर मुझे लगा कि नहीं, मुझे वीडियो बनाना चाहिए, तो मैं वीडियो आज आप लोगों के मध्य उपस्थित हुआ ताकि कि जो बड़े पैमाने पर रोजगार का मुद्दा है इसको देश के भीतर लाया जाए और जो हमारी गोदी मीडिया है उस तक पहुंचाया जाए और गोदी मीडिया का मेन जो काम है वो अपने दायित्व को निभाए और सरकार तक पहुंचाए। और हम लोग तो चूंकि अपने यूट्यूब के माध्यम से और ट्विटर के माध्यम से चीज़ों को पहुंचा रहे हैं और पहुंचाने का कार्य भी कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग समझ गए हैं कि मीडिया जो है वो सिर्फ गोदी मीडिया है, जब उधर से पैसा मिलता है तो वो बोलती है। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि उस बच्चे की एक बात और थी कि सर अब या तो हमारे पास तीन ही ऑप्शन बचते हैं, एक या तो हम लोग तैयारी करें या छोड़ दें, दूसरा हमारे पास ऑप्शन बचता है कि हम लोग कोई अपने पेट को पालने के लिए छोटा मोटा रोजगार कर लें, तीसरा ऑप्शन हमारे पास बचता है या तो सुसाइड कर लें। क्योंकि माता और पिता हम लोगों को मात्र तीन हज़ार रुपया देते हैं और तीन हज़ार रुपया में ही पूरा हमको खर्चा चलाना होता है, अपने किताब का भी देखना होता है, रूम रेंट भी देखना होता है, अपने पर्सनल खर्चे भी थोड़े बहुत देखने होते हैं, कभी कुछ मोमोज खाने का मन कर लिया उसको भी खाने पड़ते हैं कभी कभी। तो इन सारे चीज़ों को देखते हुए वो कह रहा था बालक कि तीन हज़ार रुपया में हम लोग अपने आप को बहुत ही अच्छे तरीके से मेंटेन करके कैसे ना कैसे करते हैं, मतलब दुख में करें या सुख में करें, लेकिन वो पल हमारे लिए अच्छा ही होता है कि हम लोग अपना खर्चा चला लेते हैं। तो मैं बता दूं आप लोगों को कि जब बच्चों की ऐसी हालत है कि 180 नंबर ला लाकर पेपर में उनका रिजल्ट नहीं हो रहा है। अभी मैं आप लोगों को बता दूं, राज्य सरकार में जितनी भी वैकेंसियां हो रही हैं उनके भी यही हाल है। ऊपर से मैं बता दूं कि पेट लागू हो रहा है, सीटी लागू हो रहा है, सीटी ले आ रहा, ले आया गया है, सीटी का सिलेबस पता नहीं है कैसे लागू होगा, कैसे उसमें इंप्लीमेंटेशन होगा, किसी भी चीज के बारे में कोई आइडेंटिफाई नहीं है, केवल बोल दिया कि सीटी लागू करेंगे। लेकिन भाई सिलेबस क्या होगा ये तो बताओ। बैंकिंग का बच्चा अलग है, ssc का बच्चा अलग है, रेलवे का सिलेबस अलग है, तो इन तीनों का आप कैसे कंबाइन करके एक सीईटी बना सकते हैं? ये बहुत ही बड़ा कॉम्प्लिकेटेड मुद्दा है और इस मुद्दे पर सरकार को निकल के लड़कों के लड़कों से या टीचरों से मिलकर निष्पक्ष बात करनी चाहिए, ताकि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा इम्प्लीमेंटेशन कर किया जाए, जिससे लड़कों में एक अच्छी ऊर्जा का विकास हो और उन्हें लगे कि हाँ अब सरकार या आयोग हमारे साथ ट्रांसपेरेंसी करेगी। और सबसे बड़ा जो मुद्दा है वो ये मुद्दा है कि बहुत सारे आयोग ऐसे हैं जो कार्बन कॉपी को नहीं देते हैं, तो कार्बन कॉपी भी वो बच्चों को प्रोवाइड करें जिससे वो अपने आंसर की को मिला के सेटिस्फाइड हो सकें। जैसे अभी मैं बता दूं आपको, बिहार दरोगा का मुद्दा था, बिहार दरोगा का मेंस हुआ और मेंस में बहुत सारे स्टूडेंट थे जिनका 80 क्वेश्चन सही था, 80 का मतलब 160 नंबर उनका हो जाता है, चूंकि एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है तो 160 नंबर हो जाता है और कट ऑफ जाता है आपका 142 145 के आसपास, और तब भी उन बच्चों का सिलेक्शन नहीं होता है। तो आखिर ये क्या है? ये ट्रांसपेरेंसी ना होने का सबसे बड़ा नतीजा है जिसको बच्चों को भुगतना पड़ रहा है।
और बता दूं, इसी तरह यूपीएससी का हाल है। यूपीएससी की अगर मैं बात करूं तो हिंदी में कुछ और होता है क्वेश्चन का मतलब और इंग्लिश में उसका कुछ और निकलता है। जो शब्द है, शब्दों को क्लैरिफाई नहीं करती है यूपीएससी, ये भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है। इसको भी यूपीएससी को भी देखना चाहिए। ऊपर से 100 क्वेश्चन बनाते हैं और 100 क्वेश्चन में से 3 से 4 क्वेश्चन तो गलत ही डाल देते हैं। हर पेपर का ये लोग ढर्रा बना दिए हैं और क्या कर रहे हैं कि पर क्वेश्चन स्टूडेंटों से 100 रुपया ऐंठने का काम कर रहे हैं। क्या सरकार इन आयोगों को पैसा नहीं दे रही है? क्या सरकार फॉर्म भरते टाइम फीस नहीं दे रहा है? तो आखिर स्टूडेंटों के साथ ऐसी जातिगत व्यवस्था क्यों की जा रही है? क्यों उनको परेशान किया जा रहा है कि पहले पेपर दो, पेपर देने के बाद से रिजल्ट आए तो रिजल्ट के प्रति जो धांधली है उसके लिए केस करो, फिर कोर्ट केस जाओ, फिर जो है कि पेपर जो mains का होगा mains में फिर धांधली होगी उसके लिए कोर्ट केस करो, और फाइनल 4 साल, 5 साल, 7 साल, 8 साल में सिलेक्शन होता है। तो बताइए क्या बच्चा बूढ़ा नहीं हो जाएगा? जो बच्चा 23 साल के एज में फॉर्म भरा होगा उसको तो नौकरी जाके 31 साल के एज में मिलेगी। तो इन आयोगों को सबक सिखाने के लिए गवर्नमेंट को एक ऐसा अथॉरिटी बनाई चाहिए, बनाई जानी चाहिए, सुपरविजन अथॉरिटी। और सुपरविजन अथॉरिटी ऐसी होनी चाहिए जो इनको सुपरवाइज कर सके, इनको देख रेख कर सके कि क्या ये टाइम से पेपर करा रहे हैं, रिजल्ट टाइम से दे रहे हैं या ज्वाइनिंग टाइम से दे रहे हैं। और हर, हर एग्जाम का एक एग्जाम कैलेंडर जारी होना चाहिए। हर एग्जाम का एक एग्जाम कैलेंडर जारी होना चाहिए जिसमें फॉर्म निकलने के डेट से लेकर उसका ज्वाइनिंग तक का डेट होना चाहिए कि इस मंथ या इस डेट में आपकी क्या होगी, पेपर होगा प्रीलिम्स का, फिर आपका रिजल्ट आएगा इतने दिनों के अंदर, 15 दिन या 20 दिन के अंदर, ठीक है, या 10 दिन के अंदर आंसर की, 15 दिन के अंदर या 20 दिन के अंदर रिजल्ट, फिर mains होगा उसका, तो mains का डेट होना चाहिए उसमें कितने दिनों के अंदर आ जाएगा। फिर आपका अगर मैं बात बता दूं तो अगर फिजिकल है तो फिजिकल का डेट का आ जाना चाहिए, फिर आपका फाइनल सिलेक्शन इतने दिनों में हो जाएगा। तो एक प्रॉपर शेड्यूल होना चाहिए जिससे लड़कों में एक भावना बनी रहे तैयारी की। जो बच्चे आजकल कह रहे हैं कि मुझे अब पढ़ाई नहीं करनी चाहिए, अब पढ़ाई छोड़कर मुझे रोजगार के तरफ, क्या बीटेक कर लड़ बीटेक किया हुआ लड़का, एमटेक किया हुआ लड़का क्या रोड पे लगा के पकौड़ी बेचेगा? तो बताइए इससे बड़ी स्थिति या इससे बुरी स्थिति क्या हो सकती है देश के लिए कि बीटेक का स्टूडेंट और एमटेक का स्टूडेंट ठेला लगा के पकौड़ी बेचता है, तो उसके पढ़ाई का क्या मतलब है? इस डिजिटल इंडिया का क्या मतलब है, ये तो बताइए। आप लोग बात कर देते हैं डिजिटल इंडिया का, IT sector का आप लोग बात करते हैं, हाँ डिजिटलाइजेशन। इससे पहले जो पेपर होते थे वो, वो, वो भी अपना टाइम से पेपर करा के आंसर की दे देते थे और रिजल्ट तक दे देते थे और एक साल या दो साल के अंदर अपना, अपना ज्वाइनिंग करा देते थे। लेकिन आज का अगर प्रोसेस देखा जाए तो आजकल ऐसा प्रोसेस हो गया है कि फॉर्म आता है 2014 में और भर्ती अभी 2021 आ गया, अभी तक भर्ती का पता नहीं है कहाँ होगा।
Railway का ही देख लीजिए 2019 में फॉर्म भरा गया 2021 आ गया, अभी तक पेपर चल रहा है, पेपर के बाद रिज़ल्ट आएगा, फिर इसका मेंस होगा, मेंस के बाद से मेंस कब होगा पता नहीं है, मेंस के बाद कितने दिनों के बाद रिज़ल्ट होगा पता नहीं है, सब अंडर प्रोसेस है। बताइए, ये है डिजिटल इंडिया, ये इसको बोलते हैं डिजिटल इंडिया, यानी कि 5G चल रही है भारत में प्लानिंग, और अभी तक हमें वन जीबी वन जी का डाटा नहीं मिल रहा है। ये तो हाल है इंडिया का। और बात करते हैं इंटरनेशनल लेवल पे कि 5G Bharat में लागू होने जा रहा है। अरे 5G क्या है, 1G लागू कर दो भाई, सबसे बेटर रहेगा। क्यों युवाओं को मार रहे हो? आज युवा जो है आप लोगों के प्रति आक्रोशित है, क्यों है? आप लोग कभी इसके बारे में सोचे हो? सोच के बताना। और मन की बात जो आप बार बार करते हैं, केवल अपने मन की बात, अपने मन की बात कि मैंने रात में सपना देखा और मुझे सपना आया, कैटरीना कैफ आई थी मेरे सपने में और कैटरीना कैफ ने मुझे ये कहा कि आज आपको मैं पेड़ा खिलाऊंगा, हैं? तो आप भी कह दिए बच्चों के सामने आकर कि बच्चों आज आप लोग पेड़ा बनाइए कि पेड़ा कैसे बनता है, और इससे आप लोग स्वरोजगार की ओर चलिए। आप लोग रोजगार का, अब बताइए एक गांव में अगर 50 पेड़े बनाने वाले मिल जाएं तो बताइए पेड़ा खरीदेगा कौन और खाएगा कौन? <coughs> ये सोचने वाली बात है। अब बात तो कर देते हैं, बोल तो देते हैं, लेकिन अगर मैं कहूं, अगर आप ही का बेटा हो और बीटेक किया हुआ और उससे कहिए कि भाई तू ठेला लगा के पकौड़ी बेच, तो कहेगा क्या पागल हो गए हो क्या तुम? हाँ, जो मैं बीटेक करके ठेला लगा के पकौड़ी बेचूंगा। हाँ, सोचने वाली बात है कि कम से कम मोदी जी इस बात पे तो आप गौर करिए कि जिस जिस युवाओं की आप बात कर रहे थे आज से छह साल पहले कि हम प्राथमिकता देते हैं रोजगार को, तो आखिर वो कहां गया? हाँ, ऊपर से आप वैकेंसियों की कमी करते हुए आ रहे हैं, बैंकों का प्राइवेटाइजेशन, बैंकों का मर, मर्ज कर दे रहे हैं, बैंकों को धीरे धीरे खत्म कर दे रहे हैं। आप देख रहे हैं कि नौकरियां धीरे धीरे कम होते जा रही हैं। और ऊपर से मैं बता दूं आपसे, सीधी चेतावनी है आपसे, चेतावनी ये है कि जो ठेकेदारी व्यवस्था है भारत में, उस ठेकेदारी व्यवस्था को आप खत्म करिए। आपको पता नहीं है कि एक ठेकेदार और एक आदमी, एक लेबर के बीच में जितना आप कहते हैं ना कि बारह हजार ठेकेदार लेता है, बारह हजार दिया जाता है काम करने वाले को, तो बारह हजार ही ठेकेदार भी लेता है, और इसके बीच कितना घुसखोर है उसका पता नहीं है आपको। सर्वे करा लीजिए कभी, पता लग जाएगा कि जब ऊपर से आता है केंद्र सरकार से पैसा तो ठेकेदार तक पहुंचते पहुंचते कितना परसेंट बच जाता है। आप उसका कराइए एक बार सर्वे, फिर आपको पता लग जाएगी सौ परसेंट में से दस परसेंट पैसा ही नीचे पहुंच पाता है गरीबों के पास। आप देते हैं सौ परसेंट पैसा गरीबों के लिए, पहुंचता दस परसेंट है। कभी सर्वे करा के तो देखिए, तब पता लगेगा आपको कि आखिर क्या है चीजें, आज के युवा क्यों त्रस्त है।
कभी आप तो करते ही नहीं है इस पे बात, ना इस पे सोचने की आप कभी रिस्पॉन्सिबिलिटी, ना आपके सपने में कैटरीना कैफ आके कहती हैं कि युवाओं को रोजगार नहीं है, ना कंगना रनौत आके कहती हैं कि युवाओं के पास रोजगार नहीं है, उन्हें रोजगार की जरूरत है। तो आप मन की बात में एक बार कहिए कि हम युवाओं को लेकर चल रहे हैं और युवाओं पे विशेष ध्यान देंगे और आज से युवाओं के लिए बहुत सारे जो रोजगार का मुहैया है वो कराएंगे और ऊपर से गवर्नमेंट जॉब को खोलेंगे और इनको बढ़ाने की कोशिश करेंगे, ना कि घटाने की कोशिश करेंगे। हर स्टेट की अगर मैं बात करूं, एमपी पीएससी आपका मैं बात करूं, उत्तराखंड पीएस पीसीएस की मैं बात करूं, बिहार पीसीएस की बात करूं, बिहार पीसीएस या बिहार का जितना भी आयोग है वो तो इतना ज्यादा भ्रष्ट है जिसका सीमा ही नहीं है, इतना ज्यादा भ्रष्ट है कि उसका तो सीमा ही नहीं है। हाँ, बीपीएससी का वही हाल है, हाँ, बीपीएसएससी का वही हाल है, बिहार ssc का वही हाल है। 2014 में फॉर्म आया, 2021 हो गया, अभी तक mains का रिजल्ट नहीं, mains नहीं हुआ, ये हाल है। mains हुआ तो उसका रिजल्ट नहीं है। कहाँ है ये सब? बी बीपीएसएससी बिहार दरोगा का अभी चयन हुआ है, इसमें इतना युवा त्रस्त है जिसका सीमा नहीं है और आने वाले टाइम में और त्रस्त होने वाला है। बीपीएसएससी पांच ऑप्शन देती है जिसमें से चार तो उसके क्वेश्चन गलत होते हैं, दस क्वेश्चनों पे ऑब्जेक्शन होता है। हाँ, ये हाल है आपके देश के। और आप बात करते हैं विदेशों की। हाँ, विदेशों में आप केवल घूम के और बढ़िया बढ़िया पकौड़े खा रहे हैं और लड़कों को कह रहे हैं कि आप लोग पकौड़ा बना के हर गांव में बेचिए। हाँ, बीटेक एमटेक करके लड़का पकौड़ा बेचेगा। हाँ, तो बोल दीजिए जो आईएएस किए हुए हैं वो भी पकौड़ा बेचे, स्वरोजगार क्यों नहीं कर लेते हैं वो भी, तब ना पता लगेगा आपको। हाँ, आप तो बोल दिए, आप भी आके एक बार पकौड़ा बेच के देखिए ना, समझ में आ जाएगा। अब पहले तो आपके पास कुछ नहीं था तो आप जो है कि चाय का हवाला दे देते थे, अभी आपके पास बहुत कुछ है। मैं आपसे कहता हूं कि आप आके थोड़ा पकौड़ा बेच के देखिए, समझ में आ जाएगा आपको कि पकौड़ा बेचना कितना कठिन काम है। पढ़ाई करने के बाद भी ऊपर से गली मोहल्ले अपने अपने पड़ोसियों का ताना सुनो, तब समझ में आता है बातें ना। आप तो बैठे हो वहां पे पीएमओ ऑफिस में पूरा वहां पे बैठे हैं, हाँ, सिक्योरिटी गार्ड के बीच, आपको क्या करना है? लेकिन जो मर रहा है वो मर रहा है। तो मोदी जी से मेरा आग्रह है कि आप आके एक बार बात करें जितने भी कैंडिडेट हैं उनसे। और मैं आपको बता दूं कि जितने भी स्टूडेंट हैं देश के, पूरे देश के, यानी कि 28 की अगर मैं बात करूं, जितने भी हमारे स्टेट हैं, और उसके बाद से मैं बात करूं कि जितने भी हमारे यूनियन टेरिटरीज हैं, जो आठ यूनियन टेरिटरीज हैं, इन सारे के स्टूडेंट जितने हैं, छात्र जितने हैं, वो 25 तारीख को ध्यान रखें कि हैशटैग मोदी अंडर स्कोर रोजगार अंडर स्कोर दो, इस पे चर्चा होगी और Tweet होगी बहुत ही बड़े पैमाने पर। तो आप सबको इसमें मिलकर हिस्सा लेना है और इसको बहुत ही बड़े लेवल पे लेकर जाना है ताकि इनको, इनकी कान और आंख दोनों खुले के खुले रह जाएं।